नमस्कार दोस्तों, आप सभी का आपके अपने channel service to saving guide में बहुत बहुत स्वागत है। समय समय पर सरकारी कर्मचारी के सेवा नियम से संबंधित अलग अलग टॉपिक पर हम आपसे चर्चा करते रहते हैं। इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे CCS leave rule 1972 के तहत Child Care Leave यानी कि संतान देखभाल अवकाश और इससे जुड़ी नियम और शर्तों के बारे में। तो आइए जानते हैं इस वीडियो में। अगर अभी तक आपने मेरे channel service to saving guide को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करें। वीडियो अच्छा लगे तो आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर जरूर करें। तो दोस्तों, इस वीडियो में चर्चा करते हैं Child Care Leave पर और अगली वीडियो में हम लोग चर्चा करेंगे इसी तरह के अन्य स्पेशल लीव के बारे में, जिसकी पूरी लिस्ट आप यहाँ स्क्रीन पर देख सकते हैं। और CCS leave rule 1972 के तहत कौन से कर्मचारी CCL का लाभ ले सकते हैं उसकी भी पूरी लिस्ट आप यहाँ स्क्रीन पर देख सकते हैं। तो आइए जानते हैं इससे जुड़ी एक एक नियम और शर्तों के बारे में। तो दोस्तों, Child Care Leave यानी कि संतान देखभाल अवकाश किसी भी महिला कर्मचारी और single male parent जिसके अवयस्क बच्चे हो यानी कि माइनर चिल्ड्रेन हो उसे स्वीकृत की जा सकती है। और single male parent के तहत किसी भी अनमैरिड, विडोअर और डाइवोर्सी गवर्नमेंट सर्वेंट को भी CCL ग्रांट की जा सकती है यानी कि स्वीकृत की जा सकती है। समस्त सेवा काल में अधिकतम दो वर्ष अर्थात 730 दिन की Child Care Leave स्वीकृत की जा सकती है। बिना चिकित्सा प्रमाण पत्र के एलएनडी के रूप में CCL तीसरे वर्ष भी मंजूर की जा सकती है। यदि संतान 18 वर्ष या इससे अधिक आयु के हो तो CCL ग्रांट नहीं की जा सकती। यह छुट्टी टुकड़ों में यानी कि मोर देन वन स्पेल बच्चों की पालन पालन पोषण या उनकी आवश्यकताओं जैसे परीक्षा, बीमारी इत्यादि की पूर्ति हेतु मंजूर की जा सकती है। CCL की कटौती लीव अकाउंट से नहीं होती है। CCL किसी भी प्रकार की देय और बकाया छुट्टी के साथ समायोजित की जा सकती है यानी कि CCL किसी अन्य छुट्टी के साथ कंबाइन की जा सकती है। देय और बकाया छुट्टी सहित 60 दिन से ज़्यादा कम्यूटेड लीव और एलएनडी बिना चिकित्सा प्रमाण पत्र के तीसरे वर्ष भी CCL के साथ मंजूर की जा सकती है। CCL केवल बड़े दो जीवित बच्चों हेतु ग्रांट की जा सकती है। CCL को लेखा निर्धारित प्रारूप में कर्मचारी के सेवा अभिलेख के साथ रखा जाता है। CCL को अर्जित अवकाश की तरह माना जाता है। इस प्रकार छुट्टी की अवधि में पड़ने वाले शनिवार, रविवार और राजपत्रित अवकाश इत्यादि इत्यादि अर्जित अवकाश की तरह CCL में गिने जाते हैं। CCL की मांग एक अधिकार के रूप में नहीं की जा सकती। किसी भी परिस्थिति में कोई कर्मचारी छुट्टी स्वीकृत करने वाले प्राधिकारी यानी कि लीव सैंक्शनिंग अथॉरिटी के पूर्व अनुमोदन के बिना CCL पर नहीं जा सकता। न्यूनतम 40% विकलांग बच्चों के मामले में प्रमाण पत्र प्रस्तुत करने पर किसी भी आयु के विकलांग बच्चों के लिए CCL मंजूर किया जा सकता है। तेरह छः दो हज़ार अठारह से विकलांग बच्चों के मामले में 22 वर्ष की आयु सीमा को हटा दिया गया है। CCL एक वर्ष में तीन बार से अधिक ग्रांट नहीं की जा सकती, लेकिन सिंगल मदर को तीन बार के बदले छः बार ग्रांट की जा सकती है। CCL एक बार में पाँच दिन से कम अवधि के लिए ग्रांट नहीं की जा सकती। अत्यावश्यक परिस्थिति को छोड़कर सामान्यतया प्रोबेशन पीरियड में यानी कि प्रोबेशन पीरियड के दौरान CCL प्रदान नहीं की जा सकती, ग्रांट नहीं की जा सकती, लेकिन विशेष परिस्थिति में न्यूनतम अवधि के लिए CCL ग्रांट की जा सकती है। CCL के दौरान कर्मचारी LTC ले सकते हैं, यानी कि LTC पर यात्रा कर सकते हैं। एक छः दो हज़ार आठ से डिफेंस एस्टेब्लिशमेंट के सिविलियन फीमेल इंडस्ट्रियल एम्प्लाई को भी CCL ग्रांट की जाती है। सिविलियन फीमेल इंडस्ट्रियल एम्प्लाई के द्वारा एक नौ दो हज़ार आठ और बीस दस दो हज़ार ग्यारह के बीच अगर ईएल यानी कि अर्नड लीव दो बड़े अवयस्क बच्चों यानी कि माइनर चिल्ड्रेन की देखभाल के लिए लिया गया हो तो उसे CCL में परिवर्तित किया जा सकता है। CCL के दौरान कर्मचारी को तीन सौ पैंसठ दिन तक हंड्रेड परसेंट छुट्टी वेतन यानी कि leave salary दिया जाता है और अगले तीन सौ पैंसठ दिन तक वेतन का अस्सी परसेंट छुट्टी वेतन के रूप में यानी कि leave salary के रूप में दिया जाता है। CCL पर कर्मचारी हेडक्वार्टर छोड़ने या विदेश यात्रा करने से पहले सक्षम प्राधिकारी की अनुमति लेनी होती है, यानी कि अगर कोई कर्मचारी CCL पर हो और हेडक्वार्टर छोड़ना चाहे या फिर विदेश यात्रा करना चाहे तो इससे पहले सक्षम प्राधिकारी की अनुमति लेनी होती है और क्लियरेंस भी लेना होता है। और CCL तब भी लिया जा सकता है जब सरकारी कर्मचारी के खाते में ईएल मौजूद हो, यानी कि अर्जित अवकाश मौजूद हो। तो दोस्तों ये 21 नियम है जो कि CCL पर लागू होता है। तो मुझे पूरा विश्वास है कि अब आपको पूरी जानकारी मिल गई होगी और जो इससे जुड़ी शर्तें हैं उसके बारे में आप जान गए होंगे और आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा, जानकारी अच्छी लगी होगी। और इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपको बहुत-बहुत धन्यवाद।